नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करते हैं कि जो छत्तीसगढ़ आरटीई के जो नए रजिस्ट्रेशन है 2023-24 के लिए किस तरह से किया जाते हैं, किस तरह से करने हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। जिस तरह से हम आपको यूज़फुल जानकारी दे रहे हैं उसी तरह से आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र में आपको यहाँ पे टाइप करना है cg rte। जैसे आप टाइप करोगे तो आपके सामने पहली वेबसाइट आएगी, उसी पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आपको यहाँ पे या तो आपको सबसे पहले इसी पोर्टल पे आपको क्लिक कर देना है, अन्यथा आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको छात्र पंजीयन आवेदन संशोधन प्रिंट इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो नया रजिस्ट्रेशन आपके सामने आएगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जो जितनी भी नोटिफिकेशन में डिटेल्स है वो एक बार आपको अच्छी तरह से पढ़ रीड कर लेनी है ताकि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना आए, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ, ठीक है, आपको यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ले जाओगे तो आपको यहाँ पे नया आवेदन भरे पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऊपर ही ऊपर दो नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको दोनों नोटिफिकेशन अच्छी तरह से रीड करने हैं। इसमें लिखा हुआ है कि वर्तमान, अगर आपने वर्त-, प्रथम चरण में के लिए नया आवेदन कर सकते हैं। यदि आवेदक ने पूर्व में आवेदन किया है तो आवेदन में संशोधन कर सकते हो आप, लेकिन आपको पुनः आवेदन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आवेदन को अपने वर्तमान पते का निवास से संबंधित जिस प-, जिसे पता सत्यापन हेतु प्रस्तुत करेगा उसकी जानकारी यहाँ चुननी होगी। यहाँ पर आपको जो एड्रेस से रिलेटेड है सारी जानकारी आपको देनी होगी। तो अब फॉर्म को स्टार्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन नीचे करते हुए आना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो ज़िला है वो यहाँ पे आपको चूज करना है। तो हम यहाँ पे हमारा जो ज़िला है वो चूज कर लेते हैं। आप शहरी हो या ग्रामीण हो उस तरह से आपको यहाँ पे चूज करना है। तो हम यहाँ पे शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। तो अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से तो ग्रामीण चूज कर लीजिएगा। इसके बाद नगरीय निकाय चुनना होगा आपको कि कौन से नगर से बिलोंग करते हो, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे वार्ड नंबर आपको यहाँ पे चूज करना होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे जिस भी वार्ड में आते हैं वो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं।
वार्ड चुन लेते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे मोहल्ला चुनना होगा कि कौन से मोहल्ले से आप बिलोंग करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे आपके अपने जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पे दर्ज करने होंगे। अब नीचे आपको यहाँ पे विद्यार्थी का जो विवरण है वो देना होगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टूडेंट है जिसका आप आरटी के अंदर एडमिशन करवाना चाहते हैं उसका आपको नाम फिलअप करना है। आप स्टूडेंट का नाम या तो आप जन्म प्रमाण पत्र में देख के लिखिएगा या आपको जो आधार कार्ड है या उसके ऊपर आपको देख के लिखना है। अगर आप नाम गलत कर देते हो आपको फिर से संशोधन करना पड़ेगा। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ आपकी बच्चे की आपको यहाँ पे फिलअप करनी है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे आपको जो जन्म प्रमाण पत्र में वहीं फिल करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे लिंक चुनना है, जेंडर आपको यहाँ पे चूज करना है कि बालक है या बालिका, गर्ल्स, बॉय जो भी है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे जो है विद्या आधार नंबर टाइप करना है विद्यार्थी का, अगर नहीं है तो भी आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं है, अगर है तो आपको यहाँ पे फिल करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे माता पिता या जो बच्चे का संरक्षक है उसके आपको यहाँ पे जानकारी देनी होगी। अगर यहाँ पे आप पिता का नाम फिलअप करना है, पिता का आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। यहाँ पे आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो इंटर करना होगा। आपको यहाँ पे ध्यान रखने की सबसे ज़रूरत क्या है कि आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर अपना ही फिल करना है, ना कि आप जहाँ से फॉर्म फिलअप करवा रहे हैं उसका नंबर नहीं देना है आपको, ठीक है। यहाँ पे पहले ही बोला जा रहा है कि दुकानदार या सार्वजनिक जो फॉर्म भरने वाला है उसका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे दर्ज नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद इधर आपको माता का नाम इंटर करना है, माता का आधार कार्ड नंबर, और यहाँ पे आपको विद्यार्थी की जो कास्ट है या जो जाति है वो आपको यहाँ पे चुननी होगी। S C, S T, O B C या जनरल जो भी है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी होगी। तो हम यहाँ पे ओ बी सी सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद अगर पालक का नाम यानी अगर माता पिता जिसके ख़त्म हो चुके हैं या डेथ हो चुकी है, उस जो जो बच्चों को पाल रहा है वर्तमान में उसका आपको यहाँ पे फिर डिटेल्स देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे विद्यार्थी का जो धर्म है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे इतनी जानकारी फिल कर देते हैं। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। नीचे जैसे आते हैं तो आपको यहाँ पे दस्तावेजों की जानकारी देनी होगी। यहाँ पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा जो है सावधानी रखनी होगी। अब यहाँ पे आपको जिस भी आप वर्ग से आवेदन करना चाहते हैं उसके जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने अनिवार्य है। अगर दुर्बल वर्ग ई डब्ल्यू एस से फिल करना चाहते हैं तो आप इससे फिल कर सकते हैं, या असुविधाग्रस्त वर्ग है उससे भी आप फिल कर सकते हैं। आप जिससे फिल करना चाहते हैं वो डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए। तो हम यहाँ पे दुर्बल वर्ग ई डब्ल्यू एस से फिल कर रहे हैं। इसके बाद योग्यता आप बी पी एल सर्वे सूची 2002 से 2007-8 तक जिस जो है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, या सामाजिक एवं आर्थिक जातिगत जनगणना 2011 की सूची में आप थे तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अंत्योदय कार्ड है तो भी आप यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। दस्तावेज हमारा यहाँ पे हो चुका है, दस्तावेज अंत्योदय कार्ड। यहाँ पे आपको कार्ड के नंबर आपको यहाँ पे फिलअप कर देने हैं। इसके बाद जन्म सत्यापन हेतु आपके पास क्या है, बच्चे का A N M registered record है या जन्म प्रमाण पत्र है, आंगनवाड़ी का रिकॉर्ड है, या सब सत्यापित अभिभावक के द्वारा जो नोटरी करवाकर या कोर्ट से एफिडेविट बनवाकर लाते हैं वो है, तो आप यहाँ या अन्य हैं वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे जन्म प्रमाण पत्र देने वाले हैं। तो इसके बाद पत्ता सत्या जो है एड्रेस सत्यापन के लिए आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बिल भी दे सकते हो, वोटर आईडी कार्ड दे सकते हो, driving licence, bank passbook, Aadhaar card, ration card, gas connection bill, किसान फोटो पासबुक यानी केसीसी जो बैंक से लोन लेते हैं वो भी आप यहाँ पे दे सकते हो। यहाँ पे पंजीकृत लील लीज या आपके पास रेंट एग्रीमेंट है, मनरेगा जो मनरेगा जॉब कार्ड है, पासपोर्ट है, जो भी आपके पास डिटेल्स है वो आप यहाँ पे दे सकते हो। ठीक है, हम यहाँ पे आधार कार्ड देने वाले हैं। तो इसके बाद पहचान सत्यापन के लिए यहाँ पे आप इनमें Aadhaar card, ration card, PAN card, voter ID card, जो भी डिटेल्स आपके पास है वो आप यहाँ पे दे सकते हो। तो हम यहाँ पे है जो राशन कार्ड देने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आपको स्कूल देखे का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे स्कूल देखे पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने स्कूल देखे पे जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने जितनी भी स्कूलें हैं वो यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आपके उसके मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, जो भी डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपको जो तीन स्कूलें हमारे यहाँ पे शो हो रही है तो इनमें आपको प्राथमिकता के तौर पर आपको यहाँ पे वन नंबर जिसको आप पहले सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे वन बाई जो हमारे हिसाब से सेलेक्ट कर चुके हैं। तो इसके बाद सेव सेव सिलेक्टेड स्कूल पे आपको क्लिक करते हैं। तो जैसे क्लिक करोगे आपके सामने जितनी सारी स्कूलें हैं वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। इसके बाद चेक जो है चेक मार्क पे क्लिक करके सुरक्षित क्रिया पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके सुरक्षित क्रिया पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे जो आवेदन सफलतापूर्वक आपका यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया गया है तो आपको यहाँ पे फॉर्म का जो एप्लीकेशन आईडी है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके रख लेना है। अगर किसी प्रकार का कोई संशोधन करना है तो आप इन नंबरों से आप संशोधन कर सकते हैं। इसके बाद आपको आवेदन प्रिंट करे पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आवेदन प्रिंट करे पे तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप यहाँ पे यह है प्रिंट आउट, आपको यहाँ पे प्रिंट कर लेना है। और यहाँ पे जो आपके जो आपने नोडल केयर आपने यानी जो सिलेक्शन किया है उसके पास आपको यहाँ पे ये प्रिंट आउट आपको जाके जमा करवाना होगा, ठीक है। ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे जाके आपको बच्चे के लिए जमा करवानी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर और अन्य किसी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।